दोस्तों, आज की वीडियो में हम प्रेग्नेंसी के सातवें महीने में कौन कौन से बदलाव गर्भवती महिला में देखने को मिलते हैं, जिससे कि आप एक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या फिर बेबी गर्ल को। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के नाइन मंथ तक देखिए जिज्ञासा बनी रहती है कि हमें लड़का होगा या लड़की होगी। तो सिर्फ अपनी उत्सुकता को कम करने के लिए ही वीडियो को देखा करें। किसी भी लक्षण या किसी भी वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाएँ। ये सिर्फ आपकी बॉडी के ऊपर और हार्मोनल चेंजेस के ऊपर डिपेंड करता है। सारे लक्षण एक ही गर्भवती महिला में दिखाई दे ऐसा नहीं है, लेकिन मोस्टली गर्भवती महिलाओं में यही लक्षण देखे जाते हैं जिनको बेबी बॉय हुआ है। तो आप एक अनुमान लगा सकते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, सातवां महीना प्रेग्नेंसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है और सातवां महीना लगते ही अगर आपके वजाइना में आपको हल्का फुल्का खिंचाव महसूस होने लग गया है, यानी नाभि से नीचे की तरफ आपको एक खिंचाव सा महसूस होता है, आप अपने वजाइना में नाभि के नीचे की तरफ अगर खिंचाव महसूस होता है, या फिर आपको अपने मतलब कमर में बैक पेन की प्रॉब्लम हो रही है, या आपको अपनी पिंडलियों में बहुत ज़्यादा बाटा आता है, यानी नस सी खिंचती है, रात को भी अगर आप चैन की नींद नहीं सो पाते क्योंकि आपके पैरों में बहुत ज़्यादा भड़क चलती है, तो ये सभी लक्षण देखिए लड़का होने के माने जाते हैं। माना जाता है कि लड़के का जन्म लड़कियों से जल्दी हो जाता है और इसीलिए वो जल्दी हेड डाउन पोजीशन कर लेते हैं और आपको अपने नीचे की तरफ ज़्यादा भार महसूस होता है, जिसकी वजह से आपको ये सभी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। अगला लक्षण है दोस्तों वो है देखिए स्किन में भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव आपको देखने को मिलता है, चाहे आपका फेस है या आपकी नोज़ पर छोटे-छोटे से कील मुहासे नज़र आ रहे हैं, यानी आपकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा डल हो गई है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल नज़र आ रहे हैं, या फिर आपको अपनी आवाज़ में मतलब भारीपन लगता है। जिस तरह से जेंट्स की आवाज़ थोड़ी भारी होती है और चेहरे पर कील मुहासे या जेंट्स वाले हार्मोन्स मतलब नज़र आते हैं। कहा जाता है कि जब घर में लड़का होता है तो जेंट्स वाले हार्मोन्स गर्भवती महिला में भी दिखाई देते हैं। तो दोस्तों, अगर ये बदलाव आपको अपने अंदर नज़र आ रहा है तो यकीनन आप मान सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। अगला लक्षण है दोस्तों, प्रेग्नेंसी के सातवें महीने में अगर आपको अपने बच्चे की मूवमेंट पेट के निचले हिस्से में यानी नाभि से नीचे के हिस्से में ज़्यादा महसूस होती है और उसकी जो मूवमेंट है आपको अच्छे से काफ़ी तेज़ फील हो रही है, तो ऐसा माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। दोस्तों, अधिकतर केसेस में देखा गया है कि जब गर्भ में लड़का होता है तो उसकी जो मूवमेंट है काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी तेज़ी से वो आपको किक करता है। वहीं पर अगर आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव करा होता है तो उसकी मूवमेंट आपको पेट के ऊपरी वाली यानी नाभि के ऊपर वाले हिस्से में ज़्यादा महसूस होती है और उसकी मूवमेंट आपको नॉर्मली एक जैसी ही महसूस होती है।
अगला लक्षण है दोस्तों, प्रेग्नेंसी के सातवें महीने में भी देखिए कई सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। कई बार गर्भवती महिला का मूड काफ़ी ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है। कई बारी देखिए आप मतलब छोटी छोटी बातों पे भी अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगता है तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर सातवें महीने में अगर आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो गई है, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा शाइन कर रहे हैं, बहुत कम झड़ रहे हैं, तो ये लक्षण भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, प्रेग्नेंसी के सातवें महीने में अगर आपका राइट वाला हिस्सा ज़्यादा उभरा हुआ है, यानी पेट का राइट वाला हिस्सा ज़्यादा उभरा हुआ है और राइट वाले पैर में ही आपको ज़्यादा दर्द, खिंचाव महसूस होता है और ये दर्द अगर आपको कंटिन्यू डिलीवरी तक रहता है तो ऐसे में माना जाता है कि आपने एक लड़के को कंसीव किया है। वहीं पर अगर आपको लेफ्ट वाला साइड ज़्यादा उभरा हुआ दिखाई देता है, लेफ्ट वाले पैर में ही ज़्यादा आपके दर्द खिंचाव रहता है, तो ऐसे में लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। प्रेग्नेंसी के सातवें महीने में अगर गर्भवती महिला का पेट बहुत ज़्यादा टाइट या कड़क हो गया है, उठने बैठने में आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, आपको अपने पैरों के बीच में चुभन जैसा महसूस होता है, ऐसा लगता है कि आपका बेबी बिल्कुल पैरों के सेंटर में आ गया है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। तो दोस्तों ये सातवें महीने में दिखाई देने वाले काफ़ी सारे बदलाव हमने आपको बताए हैं, इनसे आप एक अनुमान जरूर लगा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को।